सत श्री अकाल जी साਰਿਆਂ ਨੂੰ और मैं हूँ कुदरत कौर, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल Makeup by kudrat में। तो आज मैंने दुर्गा makeup look क्रिएट किया है, वो भी सिर्फ जो Fair&lovely की क्रीम है उसके साथ, नॉट बीबी क्रीम, जो क्रीम होती है ना, क्योंकि मुझे रिक्वेस्ट आई थी कि दी अगर हमारे पास Fair&lovely है या कॉम्पैक्ट है तो उसके साथ हम मेकअप कैसे कर सकते हैं, तो वो हमें बताएं। तो वही लुक जो है मैंने आज क्रिएट की है आपके लिए। तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा लुक जो है वो आया है। तो Fair&lovely के साथ यूजुअली आप जो Fair&lovely के साथ मेकअप करते हैं वो जल्दी से काला पड़ जाता है और कुछ भी ग्लो वगैरह नहीं दिखता है। लेकिन आज मैं जो आपको इस वीडियो में टिप्स एंड ट्रिक्स साथ में बताऊंगी, उसके साथ आपका मेकअप लॉन्ग लास्टिंग भी होगा और ऐसे ग्लॉसी भी होगा। तो देख सकते हैं आप, मुझे कुछ कहने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, आप पिक्चर्स वीडियोस देख सकते हैं कितनी प्यारी लुक जो है वो मैंने क्रिएट की है सिर्फ Fair&lovely की क्रीम के साथ। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो देखते रहिए एंड तक वीडियो को, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले गाइस आपको लेनी है शुगर और कोकोनट ऑयल। जो भी ऑयल आपके पास अवेलेबल हो आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास हनी है वो भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर हनी नहीं है तो वैसलीन यूज़ कर सकते हैं। थोड़ी सी उसमें शुगर डाल के आप अपनी लिप्स को स्क्रब करें, क्योंकि मैं आपको पूरी डीआईवाई दे रही हूँ ईजी ईजी से और बहुत ही अफोर्डेबल हैं, जो आपके घर पर मौजूद मौजूद होती हैं चीज़ें। उसके बाद आपको आ, क्या करना है, फेस तो आपने क्लीन किया ही होगा, ठीक है। उसके बाद आपको रोज़ वाटर अप्लाई करना है। रोज़ वाटर भी सभी के पास नॉर्मली होता ही है, ठीक है। उसके बाद आपको यूज़ करना है aloe vera gel. Aloe vera gel भी मोस्टली सभी के घरों में होती ही है, क्योंकि काफ़ी सारे पर्पज़ से हम यूज़ करते हैं। तो उसके बाद थर्ड स्टेप जो है वो है Fair&lovely cream, not BB cream. Again मैं मेंशन कर रही हूँ, बीबी क्रीम नहीं है ये, जस्ट नॉर्मल क्रीम है। थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी लेकर आप, हमें थोड़ी सी ज़्यादा ब्राइटनेस चाहिए तो आपको अपने फेस पर, आइज़ पर प्रॉपरली इसको जो है वो लगा लेना है, नेक पर, ठीक है। उसके बाद आपको लेना है एक कॉम्पैक्ट पाउडर, ठीक है। कॉम्पैक्ट पाउडर के साथ आप अपनी जो बीबी सॉरी जो Fair&lovely की क्रीम है उसको थोड़ा सा सेट करें और इसके साथ आपको थोड़ी सी कवरेज जो है वो भी मिल जाएगी। इस तरीके से प्रॉपरली आप लगा लें। अगर आपके पास कॉम्पैक्ट पाउडर नहीं है तो आप बेबी पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये वाइट जो है टोन देता है तो बहुत थोड़ा सा ही आपको यूज़ करना है। उसके बाद आपको कैसा पैलेट लेना है जिसमें सारे शेड्स जो है अवेलेबल हों। ये मैंने बहुत सस्ता सा लिया है क्योंकि बहुत सारे लोग जो है अफोर्ड नहीं कर सकते, तो बहुत सस्ता सा है। ऐसा लेना है जिसमें आपको ऐसा पाउडर मिले, ब्राउन मिल जाए, ब्लैक मिल जाए, एक दो शिमरी कलर्स मिल जाए उसमें, जिससे आपका काफ़ी मेकअप जो है इसके साथ ही हो जाए, ठीक है। तो मैं आप आगे आपको साथ साथ में बताती जाऊंगी। तो ये जो पैलेट है ये थोड़ा सा शिमरी दिखने में लग रहा था, बट ये शिमरी इसकी शेडोज़ है नहीं, ये मैट ही हैं।
तो उसमें से मैंने ये ब्राउन शेड ली है तो उसके साथ ही मैं अपने आईब्रोज़ को कर रही हूँ। फिर आपको एक पैलेट ज़रूर रखना है अपने साथ, ठीक है? आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं लोकल मार्केट में अगर आप परचेज़ करने जाएँ। आईब्रोज़ को फिल करने के बाद मैंने इस पूली की हेल्प के साथ इसको किया है ब्लेंड प्रोडक्ट को। उसके बाद मैंने सेम पैलेट में से ये ब्राउन शेड ली है। ब्राउन शेड मैंने क्यों ली है वो भी मैं आपको बताती हूँ। हमने कोई भी कंसीलर या फाउंडेशन अप्लाई नहीं किया और हमारी जो आइज़ होती हैं मोस्टली हल्की सी हमारे फेस से डार्क होती हैं। तो अगर हम ब्राउन शेडो यूज़ करेंगे, अगर थोड़ी देर बाद अगर हमारा मेकअप डल भी होना स्टार्ट हो जाएगा तो भी हमारी जो आइज़ हैं वो ख़राब नहीं लगेंगी, क्योंकि हमने ब्राउन शेडो यूज़ किया है और हमारी आइज़ भी अगर हल्की फुल्की ब्राउन है या आपके डार्क सर्कल्स हैं तो इसके साथ कवर हो जाएंगे और मैच हो जाएंगे। लगेगा भी नहीं कि आपके डार्क सर्कल्स हैं या आपने आई शेडो जो है वो अप्लाई किया हुआ है। तो इसीलिए मैं आपको इंसिस्ट करूँगी कि अगर आप भी सॉरी अगर आप Fair&lovely की क्रीम से मेकअप कर रहे हैं तो इस तरीके से करें, ठीक है? ब्राउन शेडो यूज़ करें। उसके बाद सेम पैलेट में से मैंने ब्लैक शेडो लेकर अपनी वाटर लाइन पे लगाया है। लेकिन अगर आपके पास काजल अवेलेबल है तो आप काजल यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो सॉरी सेंसिटिव आइज़ हैं तो आप आई शेडो को अपनी वाटर लाइन पे मत अप्लाई करें। उसके बाद सेम ब्लैक शेडो लेकर मैंने इस तरीके से अपर जो लैश लाइन है उसके पास पास एज अ लाइनर जो है मैंने लगा लिया है, क्योंकि सभी के पास बहुत सारे प्रोडक्ट्स नहीं होते हैं। उसके बाद मैं हल्की सी कंटोरिंग कर रही हूँ सेम शेडो के साथ जो मैंने आईज़ पर अप्लाई की है। बड़ी हल्की हल्की लाइन लगाने के बाद मैंने इसको फिंगर की हेल्प के साथ ब्लेंड कर दिया। आपको बहुत ज़्यादा डार्क कंटोरिंग वगैरह नहीं करनी है क्योंकि हमने कोई भी फाउंडेशन नहीं यूज़ की है, मैं बार बार यहाँ पर मेंशन कर रही हूँ, ठीक है। तो बड़ा ही हल्का हल्का सा कंटोरिंग जो है वो मैं कर रही हूँ। तो फिंगर की हेल्प के साथ ही ब्लेंड करना है। उसके बाद फिर से मैंने कॉम्पैक्ट लिया है और मैं इस कंटोरिंग को जो है ब्लेंड कर रही हूँ ताकि बहुत ज़्यादा शार्प और डार्क ना लगे। लेकिन अगर आप बेबी पाउडर यूज़ कर रहे हैं तो आपको बार बार सेट करने के नहीं, एक बार लास्ट में ही आप सेट कीजिएगा ब्लशर के बाद। उसके बाद मैं ये वाला कलर ले रही हूँ ब्लशर के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से मैं अपनी चीक चीक्स पर ब्लशर जो है मैं लगा रही हूँ। मैं पहले थोड़ा हल्का सा ज़्यादा ही लगा रही हूँ क्योंकि मैंने काफ़ी बार नोटिस किया जब भी ब्लशर लगाओ, जब जैसे हमारी स्किन के साथ ब्लेंड होता है तो ये अपने आप ही लाइट होना स्टार्ट हो जाता है। तो मैंने हल्का सा डार्क लगाया है। जितना ये ब्लेंड होगा मेरी स्किन के साथ उसके साथ उसके बाद मैं इसको ब्लेंड करूँगी। तो अगर आपके पास आई शेडो पैलेट में शिमरी शेड है तो आप अप्लाई करें, लेकिन ध्यान रखें कि शिमरी शेड जो है वो लाइट नहीं होनी चाहिए, स्किन टोन से मैच करती होनी चाहिए, नहीं तो आपकी स्किन वाइट वाइट लगेगी, अलग सी लगेगी। उसके बाद फिर से मैंने कॉम्पैक्ट पाउडर लिया और सेट कर लिया, ठीक है। इसके साथ जो है सब कुछ ब्लेंड हो गया है, जो कोई ज़्यादा नहीं लग रहा। उसके बाद आपको लेना है मस्कारा, अगर आपके पास है तो ठीक है, नहीं है, है तो तब भी कोई बात नहीं है, बट मैं यहाँ पर मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। ये भी बड़ा ही अफोर्डेबल मस्कारा है। इसके एक साइड में लाइनर होता है, बट लाइनर मैंने यूज़ नहीं किया, ठीक है। तो मेरे पास शिमरी शेड नहीं था, मैंने जैसे बताया कि वो मैट शेड ही हैं, सारे लगते शिमरी हैं, इसलिए मैंने सेपरेट जो जो था हाइलाइटर वो यूज़ किया है, अदरवाइज़ आप ऐसी आई शेडो पैलेट से यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको लिप लाइनर लेना है, अगर है तब भी ठीक है, अगर नहीं है तब भी आप डायरेक्ट लिपस्टिक जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। अगर लिपस्टिक के साथ या ब्रश की हेल्प के साथ अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप लिप को पहले लाइन कर सकते हैं लिपस्टिक के साथ ही, उसके बाद आप लिपस्टिक को कर लें फिल। तो यहाँ मैंने कोई सेटिंग स्प्रे यूज़ नहीं की है। अगर आपके पास रोज़ वाटर है स्प्रे बॉटल में तो आप वो स्प्रे कर सकते हैं, उसके साथ भी आपका मेकअप लॉन्ग लास्टिंग हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं। इसके साथ ये है कि अगर आपके कोई पिगमेंटेशन या फ्लोज वगैरह हैं, देख सकते हैं मेरे माउथ के अराउंड की पिगमेंटेशन वो कवर नहीं होगी, बट स्टिल ये मेकअप आपके लिए बहुत अच्छा होगा। अगर आपके फेस के ऊपर कोई फ्लॉज वगैरह नहीं है तो ये आपके ऊपर मेकअप बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी हेल्पफुल लगी हो तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा और लाइक बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो see you guys in my next video, until then take care, bye bye, love you all.